Hello friends, welcome to my studfit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। ये सीरीज नंबर 85 है। एंड दोस्तों, तैराकी से यानी swimming से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरिज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। है सबसे तेज तैरने की तकनीक यानी टेक्निक है, तो तैराकी में सबसे तेज तैरने, तैरने की तकनीकी कौन है? Free style. Option number C correct होगा। दोस्तों यह क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा कि तैराकी में सबसे तेज तैरने की तकनीकी है फ्री स्टाइल। जैसे कि दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय तैराकी प्रतियोगिताओं में चार तैराकी तकनीक का प्रयोग किया जाता है। कौन कौन से चार तैराकी तकनीक हैं? Free style, butterfly, back stroke, breast stroke. ये चार तैराकी शैलियां हैं जो अंतर्राष्ट्रीय तैराकी प्रतियोगिताओं में आयोजित की जाती हैं। इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। और इनमें फ्री स्टाइल सबसे तेज तैराकी तकनीक है, उसके बाद दूसरे स्थान पर बटरफ्लाई, तीसरे स्थान पर बैक स्ट्रोक, चौथे स्थान पर ब्रेस्ट स्ट्रोक का नंबर आता है। तो इन चारों शैलियों को विशेष याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक स्ट्रोक का संबंध है, तो किससे संबंध है? आप सबको पता है, तैराकी से। ठीक है, जैसे कि दोस्तों कौन कौन से हैं चार शैलियां, इसमें चार शैलियों का प्रयोग होता है, free style, butterfly, back stroke, breast stroke. Next है, ब्रेस्ट स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो तैराकी से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिताओं में तैराकी के कितने प्रकार होते हैं? तो चार प्रकार होते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। कौन कौन से चार प्रकार? फ्री स्टाइल, इसे क्रॉल स्ट्रोक भी बोला जाता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा, फ्री स्टाइल को क्रॉल स्ट्रोक भी बोला जाता है। दूसरा है बैक स्ट्रोक, तीसरा है ब्रेस्ट स्ट्रोक, चौथा है वाटर बटरफ्लाई। यानी अगर तेज की दृष्टि से देखें कि सबसे तेज तैरने की तकनीकी फ्री स्टाइल, उसके बाद बटरफ्लाई, उसके बाद बैक स्ट्रोक, सबसे लास्ट में ब्रेस्ट स्ट्रोक। ठीक है, नेक्स्ट है, इंग्लिश चैनल में तैरने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कौन थी सबसे पहले तैरने वाली भारत की तरफ से इंग्लिश चैनल को? Aarti Shah. Aarti Shah, option number A correct है। आरती शाह का जन्म 24 सितंबर 1940 को कोलकाता पश्चिम बंगाल में हुआ था, ठीक है। और ये इंग्लिश चैनल पार करने वाली भारत एवं एशिया की पहली महिला है, यानी एशिया और भारत दोनों में ये पहली महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मानक swimming पूल की लंबाई क्या होती है? तो swimming पूल की लंबाई कितना होता है दोस्तों? 50 मीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। एंड उसकी चौड़ाई कितनी होती है? 25 मीटर। पहले 50 गुणे इक्कीस था दोस्तों, अब 50 गुणे पच्चीस हो गया है, ठीक है। एंड इसकी गहराई जो होती है 1.8 मीटर होता है, ठीक है। एंड दोस्तों तैराकी में लेन की चौड़ाई कितनी होती है? 2.5 मीटर, ठीक है, 2.5 मीटर। यानी कि तैराकी में लेनों की संख्या 8 होती है। वैसे तो फीना द्वारा 2009 में 10 लेनों की भी मान्यता है, बट ज्यादातर 8 लेनों का ही प्रयोग किया जाता है, ठीक है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैराकी के तालाब के पानी का तापमान होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, कितना होना चाहिए दोस्तों? 24 डिग्री सी। तैराकी यानी swimming पूल के पानी का आदर्श दशा में तापमान 24 डिग्री सी होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजान सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो किससे जुड़े हुए हैं? तैराकी से, ठीक है। इन्होंने 1986 सियोल एशियन गेम्स में रजत पदक जीता था, ठीक है। 1986 के सियोल एशियन गेम्स में तैराकी में रजत पदक किसने जीता था? खजान सिंह। जैसे कि दोस्तों अन्य तैराकी खिलाड़ी के बारे में मैं बता देती हूँ, जैसे कि कौन-कौन प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, तैराक हैं। जैसे कि जॉनी वेसमुलर का नाम आपने सुना ही होगा, 19 वर्षीय लड़का 1924 पेरिस फ्रांस ओलंपिक में 100 व 400 मीटर फ्री स्टाइल में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था 1924 पेरिस फ्रांस में जॉनी वेसमुलर ने। आगे चलकर बाद में यही जॉनी वेसमुलर हॉलीवुड में टार्जन नाम से मशहूर हुआ। एक क्वेश्चन पूछ सकता है दोस्तों, हॉलीवुड में कौन सा ऐसा तैराक था, तैराक था जो टार्जन नाम से मशहूर था हॉलीवुड में? तो जॉनी वेसमुलर।
एंड दोस्तों नेक्स्ट आपका रिकॉर्ड है तैराकी में मार्क स्विट्ज का। मार्क स्विट्ज यूएसए यानी अमेरिका का तैराक थे। वे 1972 म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में सात स्वर्ण पदक जीता था तैराकी में। लेकिन दोस्तों हर रिकॉर्ड टूटने के लिए बनता है। इस सात स्वर्ण पदक का रिकॉर्ड तोड़ा यूएसए का माइकल फेल्प्स 2008 बीजिंग चीन में आठ स्वर्ण पदक जीतकर। ठीक है, यूएसए के माइकल फेल्प्स मार्क स्विट्ज के सात स्वर्ण पदक का रिकॉर्ड इन्होंने 2008 बीजिंग चीन में आठ स्वर्ण पदक जीत करके माइकल फेल्प्स ने दुनिया में नंबर वन स्थान प्राप्त किया। एंड दोस्तों माइकल फेल्प्स को मेडल विनिंग मशीन के नाम से भी जाना जाता है। मेडल विनिंग मशीन उपनाम इनको से नवाजा गया है, जाना जाता है, क्योंकि दोस्तों इन्होंने माइकल फेल्प्स ने अब तक 28 मेडल प्राप्त किए हैं। तैराकी में सबसे ज्यादा मेडल अब तक 28 मेडल प्राप्त किए हैं, उसमें से 23 गोल्ड, 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने प्राप्त किया है। इन्होंने 2004 एथेंस ओलंपिक में 8 पदक जीते थे, जिसमें से 6 स्वर्ण और 2 कांस्य पदक था। एंड 2008 में बीजिंग ओलंपिक में, बीजिंग चीन में इन्होंने 8 स्वर्ण पदक, 8 के आठों स्वर्ण पदक जीत करके विश्व में नंबर 1 स्थान प्राप्त किया था। एंड 2012 लंदन ओलंपिक में इन्होंने 6 पदक जीते थे, जिसमें से 4 स्वर्ण प्लस 2 रजत पदक था। एंड दोस्तों रियो डी जेनेरियो ओलंपिक 2016 में, रियो ओलंपिक में इन्होंने 6 पदक जीता था, जिसमें 5 स्वर्ण और 1 रजत पदक था। इस प्रकार कुल मिलाकर के इन्होंने 28 मेडल जीता था, 23 गोल्ड, 3 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज। अब तक तैराकी में सबसे ज्यादा मेडल जीतने वाली है माइकल फेल्प्स, जिन्हें मेडल विनिंग मशीन बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम भारतीय पुरुष जिसने इंग्लिश चैनल तैर कर पार किया था। महिलाओं में तो आरती शाह थी, पुरुषों में कौन था? मिहिर सेन। ठीक है, इन्होंने प्रसिद्ध भारतीय तैराक मिहिर सेन ने वर्ष उन्नीस में इंग्लिश चैनल को पार करने, करने वाले प्रथम भारतीय बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठिनाई की डिग्री निम्न में से किससे संबंध रखती है? तो दोस्तों यहाँ पे कहना कठिन है कि किसमें संबंध रखती है, इसका डिटेल में जानते हैं। जैसे कि कठिनाई की डिग्री यानी दोस्तों डिग्री ऑफ डिफिकल्टी का संबंध विभिन्न खेलों व प्रतियोगिताएं से है। यह बौद्धिक व प्रदर्शन की तकनीकों, बौद्धिक व प्रदर्शन की तकनीकी कठिनाइयों को सूचित करता है।
जो कि स्कोरिंग के एक कारक के रूप में होता है। दोस्तों इसका प्रयोग प्रायः तैराकी में भी होता है, डाइविंग में भी होता है, जिम्नास्टिक आदि खेलों में भी होता है। ठीक है, तो तैराकी और डाइविंग, जिम्नास्टिक आदि खेलों में होता है। तो यहाँ पे कहना कठिन हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे डाइविंग, तैराकी दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एफ आई एन ए से संबंधित है, किससे संबंधित है? फीना। तो फीना तैराकी से संबंधित है। किससे संबंधित है? तैराकी से संबंधित है। जैसा कि दोस्तों फीना की स्थापना 19 जुलाई 1908 को बेल्जियम में हुआ था। Belgium, British, Danish, Finland, French, Germany, Hungary और स्वीडिश तैराकी संघों द्वारा 1908 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के अंत में लंदन के मैनचेस्टर में इसको किया गया था स्थापना फीना का। ठीक है, एंड दोस्तों फीना के अंतर्गत फीना का हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? लुसाने स्विट्जरलैंड में है। जबकि फीना का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल swimming फेडरेशन। ठीक है, फेडरेशन इंटरनेशनल डी नेशन कहा जाता है दोस्तों फीना को, और इसको इंटरनेशनल swimming फेडरेशन भी कहा, आईएसएफ भी कहा जाता है। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड है। इसकी दोस्तों जैसे कि फीना के अंतर्गत swimming, diving, water polo, synchronise swimming and open water swimming आदि आते हैं, और यह इन सभी प्रतियोगिताओं का संचालन कराता है कौन? फीना। एंड दोस्तों यह सब यानी swimming फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय तैराकी संघ की स्थापना कब हुआ? 1948 में। ठीक है, 1948 में। एंड दोस्तों इसमें महत्वपूर्ण बातें कौन कौन सी हैं, जैसे कि तैराकी को ओलंपिक में शामिल कब किया गया? तो जब से आधुनिक ओलंपिक खेल शुरुआत हुआ तभी से अठारह सौ छियानवे एथेंस में ही इसको शामिल कर लिया गया। उस समय 100, 500, 1200 मीटर की तैराकी हुई थी जो भी समुद्र में संपन्न हुई थी, इसको आपको ध्यान रखना है। अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक में इसको शामिल किया गया और 100, 500, 1200 मीटर की तैराकी हुई थी उस समय, और वो भी समुद्र में संपन्न हुई थी। एंड दोस्तों महिलाओं को ओलंपिक में कब शामिल किया गया तैराकी में? तो 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। ठीक है, एंड दोस्तों भारत ने तैराकी टीम को ओलंपिक में कब लेके गया था, यानी कि भारत तैराकी के लिए कब प्रतिभाग किया था ओलंपिक में? तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में। एंड दोस्तों एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया तैराकी? तो उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। ठीक है, एंड दोस्तों आधुनिक ओलंपिक जब हुआ था अठारह सौ छियानवे, तो आधुनिक ओलंपिक में तैराकी का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता था दोस्तों? अठारह सौ छियानवे में 100 मीटर फ्री स्टाइल में जीता था, हंगरी के एल्फ्रेड हाजोस ने जीता था। किसने जीता था? हंगरी के एल्फ्रेड हाजोस ने जीता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि ट्रायथलॉन बहु खेलकूद प्रतिस्पर्धात्मक यानी मल्टीडिसिप्लिनरी चुनौती है और एक एकल प्रतिस्पर्धा में शामिल होता है। यहाँ आपको बताना है कि ट्रायथलॉन में कौन-कौन से इवेंट शामिल होते हैं दोस्तों। जैसा कि ट्रायथलॉन में 1500 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी एंड साइकिलिंग 40 मीटर एंड 10 किलोमीटर क्रॉस कंट्री दौड़। जैसे कि दोस्तों सीरियल बाई से पूछा जाता है, 10 किलोमीटर क्रॉस कंट्री दौड़, 1500 मीटर तैराकी एंड 40 किलोमीटर साइकिलिंग इसमें शामिल है क्रॉस कंट्री में। तो यहाँ पे आपको चूज करना है कि कौन सा ऑप्शन सही है इसमें। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है, यानी कि एक दशमलव पाँच किमी यानी पंद्रह सौ डेढ़ डेढ़ किलोमीटर एंड चालीस किलोमीटर साइकिलिंग, डेढ़ किलोमीटर तैराकी, चालीस किलोमीटर साइकिलिंग एंड दस किमी दौड़ यानी क्रॉस कंट्री दौड़। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक पेंटाथलॉन में निम्न में से कौन से खेल सम्मिलित किया गया है? जैसा कि दोस्तों आधुनिक पेंटाथलॉन में पांच इवेंट होते हैं, कौन कौन से होते हैं? तलवारबाजी होता है, तैराकी होता है एंड इसमें होता है शूटिंग, हॉर्स जंपिंग, ठीक है, एंड क्रॉस कंट्री दौड़। सीरियल बाय से, सीरियल बाय से क्या क्या होता है? तलवारबाजी, फिर तैराकी होता है, फिर हॉर्स जंपिंग होता है, फिर पिस्टल शूटिंग होता है, फिर क्रॉस कंट्री, ठीक है। एंड दोस्तों जैसा कि जितने भी कंबाइंड इवेंट हैं, heptathlon, pentathlon, decathlon and triathlon, इन सभी के बारे में डिटेल में वीडियो बनाया गया है, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं, जिसमें से एक बार आप देखेंगे ट्रिक के साथ बताया गया है, कभी नहीं भूलेंगे दोस्तों। एंड दोस्तों ये था जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे प्रीवियस ईयर में तैराकी से रिलेटेड, swimming से रिलेटेड, उस सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया। एंड दोस्तों जैसे कि दोस्तों एक बता रहे हैं कि सिंक्रोनाइज्ड तैराकी क्या होता है। सिंक्रोनाइज्ड तैराकी जो होता है इसका अर्थ होता है सिंक्रोनाइज्ड का एक समान। अगर इसमें एक खिलाड़ी प्रतिभाग करता, जैसे कि दोस्तों सिंक्रोनाइज्ड प्रतियोगिता में दो खिलाड़ी एक साथ प्रतिभाग करते हैं, अगर इसमें एक खिलाड़ी प्रतिभाग करता है तो उसे सोलो कहा जाता है सिंक्रोनाइज्ड तैराकी में। अगर दो खिलाड़ी एक साथ प्रतिभाग करते हैं तो उसको ड्यूट कहते हैं।
इस प्रतियोगिता में यानी सिंक्रोनाइज तैराकी प्रतियोगिता में चार से आठ खिलाड़ी होते हैं और इसके दौरान म्यूजिक का भी प्रयोग किया जाता है। पंजों की स्थिति पाइटिंग होती है, ठीक है, डॉल्फिन और कैटिलिना का इसमें प्रयोग किया जाता है। एंड दोस्तों combine-, combination synchronise swimming, combination synchronise swimming में आठ से दस खिलाड़ी होते हैं। तो दोस्तों ये था तैराकी से रिलेटेड महत्वपूर्ण बातें एवं महत्वपूर्ण क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही वीडियो जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपलोड आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।